बहुत बहुत स्वागत है आपका। जैसा कि पहले ही हम आपको बता चुके हैं कि आपको क्विज का डिस्कशन हम जरूर प्रोवाइड कराएंगे, तो बिल्कुल हम क्विज का डिस्कशन लेकर आ चुके हैं। बिल्कुल इससे पहले तीन क्विज हो चुके हैं, लेकिन ये है आपकी कौन सी, ये है आपकी क्विज नंबर फोर। यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो क्विज है वो है भैया क्विज नंबर फोर। तो यहाँ पर हम क्विज फोर का डिस्कशन करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो देखिए क्या करना होता है, जैसे ही आपके पास क्या होती है क्विज पहुँचती है, तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, ये जो ईमेल एड्रेस दिया है तो यहाँ पर आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना होता है। आप ईमेल एड्रेस डालते हैं और उसके बाद आप क्या कर पाते हैं, क्विज के अंदर जा पाते हैं, ठीक है। तो चलते हैं हम फटाफट चलते हैं पहले नंबर के क्वेश्चन में। और ये देखिए आपका पहला नंबर क्वेश्चन क्या हुआ, कंप्यूटर की, अ, कंप्यूटर स्क्रीन पर आ गया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सबसे पहले क्या है, the economic disparity has grown. अब ग्रोन आ गया तो ग्रोन आपकी क्या है भैया, ग्रोन जो है ये आपकी वर्ब है, और वर्ब को क्वालिफाई कौन करता है, वर्ब को क्वालिफाई करता है आपका एडवर्ब। और एक बात तो आपको पता ही होगा कि भाई जो एडवर्ब होता है वो जब एडजेक्टिव में क्या लगाते हैं, एडजेक्टिव जब आपका होता है और एडजेक्टिव में जब एल वाई लगा देते तो वो आपका क्या बन जाता है, तब वो बन जाता है आपका एडवर्ब, ठीक है। तो रैपिड फायर बोला जाता है, क्या बोला जाता है, बोला जाता है रैपिड फायर। तो रैपिड आपका क्या हो गया, रैपिड आपका एडजेक्टिव हो गया, और रैपिडली आपका क्या हो गया, ये आपका एडवर्ब हो गया, ठीक है। तो ग्रोन यहाँ पर रैपिड नहीं होगा, ग्रोन यहाँ पर रैपिडली होगा। तो यहाँ पर जो गलत पार्ट है वो कौन सा होगा, सेकंड पार्ट आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपने सेकंड लगाया तो आपको एक नंबर जरूर मिला होगा, रीजन आपको समझ में आ गया है। तो फटाफट आगे चलते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर टू आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर आ गया। यहाँ पर दिया है ईदर राम और भुवन। अब आपको तो पता है भैया जब कभी भी नीदर आता, नीदर के साथ नॉर आता, जब कभी भी ईदर आता, ईदर के साथ क्या आता है, और आता है, ठीक है। अकेले भी आते हैं, ऐसा नहीं कि अकेले नहीं आते, लेकिन नीदर के साथ नॉर का कॉम्बिनेशन, ईदर के साथ और का कॉम्बिनेशन, और not only के साथ किसका कॉम्बिनेशन, बट ऑल्सो का कॉम्बिनेशन। जब कभी भी ये दोनों सेंटेंस में दिए होते तो वैल्यू किसकी होती, यस, जो वैल्यू होती वो हमेशा किसकी होती, पीछे वाले की होती। वैल्यू किसकी होती, वैल्यू होती पीछे वाले की, यानी जो काम करता है सब्जेक्ट का वो पीछे वाला काम करेगा। तो यहाँ पर भुवन दिया है तो भुवन के अकॉर्डिंग यहाँ पर देयर नहीं आएगा, भुवन तो अकेला ही भाई, इसके लिए क्या आएगा, इसके लिए आएगा हिज, यानी जो आपका गलत हो जाएगा वो गलत हो जाएगा आपका फोर नंबर, there यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो फोर नंबर आपका क्या हो जाएगा, फोर नंबर आपका सही हो जाएगा। तो बात समझ में आ गई सबको, yes. Question number two, either और neither not only but also, तो किसके अकॉर्डिंग चलते, पीछे वाले के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर देयर नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर इधर आएगा।
अगला देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट देखिए question number three, can you repair my digital camera until Wednesday. अभी सुबह सुबह हमने प्रेपोजिशन अगर आपने ध्यान से पढ़ा तो हमने बताया भैया टिल और अंटिल जब ये प्रेपोजिशन में आते तो दोनों क्या होते, दोनों क्या होते, बराबर होते। टिल और अंटिल जब ये प्रेपोजिशन में आते तो दोनों क्या होते, दोनों आपके बराबर होते। और एक और बताया था आपको, बाई बताया था, तो हमने कहा था बाई कब यूज होता है, बाई या तो एग्जैक्ट टाइम के लिए होता है या तो समय के पहले के लिए यूज होता है, यही तो बताया था। या तो जैसे हमने कहा बाई मंडे, तो मतलब मंडे तक या मंडे से पहले तक। तो यहां पर अगर आप देखें तो सेंटेंस है कैन यू रिपेयर माई, अब हम किसी को डिजिटल कैमरा देंगे तो एक बात बताइए, हम यही कहेंगे ना मंडे या तो वेंसडे को दे दो, बुधवार को दे दो या उसके बाद तक दे दो, नहीं ये नहीं कहेंगे, क्योंकि अंटिल और टिल का तो यही मतलब होता है या तो उस दिन या फिर उसके बाद। लेकिन बाई का क्या मतलब होता है, या तो उस दिन या उससे पहले। तो यहां पर अंटिल नहीं लगेगा, क्या लगेगा, बाई, यानी जो आपका गलत पार्ट होगा वो थ्री होगा, three is the right answer, यानी आपका सही क्या हो जाएगा, थ्री आपका फटाफट सही हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते, फटाफट आते क्वेश्चन नंबर फोर पर, देखते क्या होगा क्वेश्चन नंबर फोर। ये आ गया क्वेश्चन नंबर फोर, यहां पर गिवन, गिवन है a free press is not a privilege but the organic necessity in a free society. अब देखो अगर इस सेंटेंस में देखिए क्या दिया, इन अ फ्री सोसाइटी, कुछ भी निश्चित नहीं, इनडेफिनिट। अ फ्री प्रेस, एक free press is not a privilege but the organic क्या है, ऑर्गेनिक आपका क्या है, necessity in a free society. मतलब कुछ भी यहां पर, कुछ भी यहां पर डेफिनेट नहीं है। एक फ्री प्रेस, अ प्रिविलेज और आपका क्या दिया है, अ फ्री सोसाइटी। तो भैया इसको दा कहां से लगा दिया, तो यहां पर दा नहीं आएगा, यहां पर क्या आएगा, an organic necessity. A free press is not a privilege but an organic necessity in a free society, क्योंकि कोई निश्चित नहीं है। जब सब अनिश्चित हैं तो सारे अनिश्चित ही रहेंगे, दा यहां पर नहीं लगाएंगे, यहां पर क्या लगाएंगे, एन ऑर्गेनिक सोसाइटी, क्योंकि सारे आपके क्या है, इनडेफिनिट आर्टिकल लगे हुए हैं, इसलिए यहां पर एन नहीं लगेगा, दा का प्रयोग नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखा जाए। यानी एन सेकेंड पार्ट गलत हो जाएगा। और आपको ये तो पता ही है कि जब आपका वॉवेल ए ई आई ओ यू का क्या होता है, उच्चारण होता है तो एन लगाते हैं, और जब क्या होता है का से लेके ज्ञा का उच्चारण यानी आपका कॉन्सोनेंट का उच्चारण होता है तो हम लगाते हैं क्या, तब लगाते ए। तो यहाँ पर आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, सेकंड आपका सही हो जाएगा। कौन सा सही हो जाएगा, second will be the right answer. चलिए फटाफट अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव पर बढ़ते हैं और जानते क्या है क्वेश्चन नंबर फाइव का सही जवाब। ये लीजिए आ गया। तो in the given sentence you have to get wrong part, बिल्कुल गलत पार्ट ही चल रहा है। Scarcely had she gone when, बिल्कुल जब भी आपका क्या होता है हार्डली आता है, जब भी कभी आपका क्या दिखाई दे हार्डली, जब भी कभी आपको क्या दिखाई दे स्कार्सली, जब भी कभी आपको क्या दिखाई दे, बेयरली, ये कभी भी दिखाई दे तो इनके बाद आपका वेन आता है। और शायद यहाँ पर भी क्या आया है, वेन आया। और जब आपका वेन आया है तो भैया फटाफट क्या लगा दीजिए, नो एरर लगा दीजिए, क्योंकि स्कार्सली के जब सेंटेंस की शुरुआत में आते हैं तो इनकी बाद हेल्पिंग वर्ब आता है, चाहे वो हार्डली हो, चाहे वो स्कार्सली हो, चाहे वो बेयरली हो, अगर सेंटेंस की शुरुआत में आएंगे तो इनके बाद हेल्पिंग वर्ब जरूर आएगा। तो hardly, scarcely, barely, had she gone, बिल्कुल, और वेन आ गया, इनके बाद वेन आता है तो बिल्कुल सही है, ये कोई गलती नहीं है। लगेगा क्या, नो एरर। क्वेश्चन नंबर, आ, यानी फाइव में आंसर होगा आपका फाइव, बिल्कुल। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा फाइव, तो फटाफट लगा दीजिए फाइव। चलते फटाफट क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। ये देखिए आ गया क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या गिवन है भाई, वाइल फ्लाइंग ओवर, और वाइल के बाद तो आईएनजी हमने धकाधक बता रखी है कि वाइल के बाद आईएनजी आती। India we had glimpses of Ganga. अब देखो कभी भी नदियों के नाम आते, कभी भी हिमालयाज आता है तो इन सब के पहले क्या लगता है, दा लगता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, the gangs, ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, द गंगाज लिखा है यहाँ पर, तो यहाँ पर गैंग्स हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, द हिमालयाज, ठीक है। तो इनके पहले द धगाधक लगाइए, नदियों के नाम के पहले, हिमालय के नाम के पहले गंगा, यहाँ पर गैंग्स इसलिए लिखते हैं, वैसे वो गंगा नहीं गैंग्स लिखा हुआ है, तो इसलिए लिखते हैं क्योंकि ये कई नदियों से मिलकर बन जाती है, इसलिए यहाँ पर हिमालय में इसीलिए एस लग-, लगाते हैं क्योंकि ये कई पर्वत श्रृंखलाओं से मिलकर बना होता है, तो एस लगा देते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं, चाहे द गंगा लिखिए और चाहे आप क्या लिखिए, द हिमालय, हिमालयाज लिखिए, दोनों आपका सही द लगेगा दोनों में, क्योंकि नदी के नाम के पहले, हिमालयाज के पहले हमेशा द लगाते हैं, तो एकदम धकाधक दोनों में द लगेगा अलग अलग, क्योंकि अलग अलग है। तो यहाँ पर जो गलती है वो फोर पार्ट में है, यानी आपका क्या हो जाएगा, फोर पार्ट गलत हो जाएगा। फटाफट चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और देखते क्या होगा क्वेश्चन नंबर कहाँ, क्वेश्चन नंबर सेवन में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर आ गया। We can not handle this complicated case, हम हैंडल नहीं कर सकते ये कॉम्प्लिकेटेड केस अनलेस, अभी मिल गया भाई अनलेस। देखो अनलेस आपका क्या है, अनलेस के साथ और अंटिल के साथ, ये दोनों याद रखो। कभी भी आपको अंटिल दिखाई दे कहाँ, एज ए कंजक्शन, अगर आपको कभी भी अंटिल एज ए कंजक्शन दिखाई दे तो इनके बाद कभी भी नॉट नहीं आ सकता, इस बात का ध्यान रखा जाए। जिस सेंटेंस में लगे हैं दोनों, उस सेंटेंस में कभी भी नॉट नहीं आता। तो unless full details are given होगा, नॉट यहां पर नहीं लगेगा, यानी जो पार्ट गलत हुआ वो फोर गलत हुआ, आंसर हो जाएगा four is the right one. Unless और अंटिल के साथ कभी भी नॉट नहीं आता जिस सेंटेंस में ये लोग बने हुए हैं। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, फटाफट देखिए ये आ गया। The first portion of the book was dull the latter. कभी भी आपको ये बात जब एडजेक्टिव पढ़ा रहे थे तो बताइए, जब दो होते जब हमारे पास चॉइस टू होती तो पहली चॉइस होती फॉर्मर, क्या होती? पहली चॉइस होती फॉर्मर, और जो दूसरी चॉइस होती वो आपकी क्या होती? वो आपकी क्या होती? लेटर होती। क्या होती? लेटर। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लेटर पार्ट जो दिया है ये थोड़ा सा क्या हुआ, गलत दे दिया गया है, ठीक है। इसकी जो स्पेलिंग होनी चाहिए वो L A double T E R होनी चाहिए, तो इस गलती को हम मानते बिल्कुल, लेकिन यहाँ पर जो गलती है वो क्या है, फर्स्ट नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा, फॉर्मर, यानी ए पार्ट में आपकी गलती होगी। कहाँ पर होगी? That we have mistake in A part, first part में गलती होगी। जब भी हमारे पास चॉइस होती तो पहला फॉर्मर, दूसरा L A double T R, L E नहीं होता, नहीं पत्र हो जाएगा, L A double T R, ठीक है। तो पहला फॉर्मर, तो फर्स्ट नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा, former portion of the book was dull, और जो letter L A T R नहीं होगा, L A double T R होगा। थोड़ी सी गलती, इस बात को हम स्वीकार करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो गलती वो पहले पार्ट में है और प्रिंटिंग मिस्टेक है L A T E R की। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन पर हम लोग आ चुके हैं और देखते हैं यहाँ पर क्या गलती। Several prominent celebrities, prominent celebrities मतलब जो बहुत ज़्यादा क्या है, फेमस टाइप की हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइप की हैं, involve in the scandal are required to appear. अब यहाँ पर टू इन्वेस्टिगेशन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिफोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिफोर हो जाएगा, to appear before the investigation committee. यहाँ पर अपीयर, रिक्वायर्ड टू अपीयर, ये तो बिल्कुल सही है, लेकिन कहाँ, इन्वेस्टिगेशन कमेटी के सामने, तो यहाँ पर जो गलती होगी वो बिफोर की गलती, धक्का धक लगाइए बिफोर। और चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पर और फटाफट देखते हैं क्या है आज का लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर टेन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर देखिए दिखने लगा होगा। ये कह रहा है one of the issues which was, अब देखो आपको तो पता है भैया ये है चिपकू महाराज, कौन, विच। अब विच आपका क्या हो गया, जो विच हो गया वो आपका चिपकू महाराज हो गया। अगर ये आपका चिपकू महाराज हो गया तो ये इशूज के अकॉर्डिंग आएगा और वॉज नहीं होगा, क्या हो जाएगा, वर हो जाएगा। One of the issues which were discussed at the meeting, जो मीटिंग में डिस्कस हुए, वॉज रेज्ड बाय हिम, वो उसके द्वारा क्या किए गए, उठाए गए, ठीक है। तो यहाँ पर वर हो जाएगा क्योंकि चिपकू महाराज है, आगे वाले से चिपकता है, ठीक है, तो यहाँ पर वर हो जाएगा। बस अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। बस ऐसे ही क्विज का डिस्कशन देखते रहिए, धन्यवाद।